हेलो प्यारे बच्चों, मैं doctor Bharat Lal Meena, LBS government college Kotputli, सह आचार्य पॉलिटिकल साइंस। बच्चों, हम आज चर्चा करेंगे गांधी जी के राजनीतिक विचारों के बारे में। भारतीय राजनीतिक चिंतन में गांधी जी का एक अति महत्वपूर्ण स्थान है। गांधी जी का दर्शन बहुमुखी है। उन्होंने जीवन के हर क्षेत्र को स्पर्श किया है। यद्यपि उनके विचार प्लेटो, अरस्तु, हाब्स व लाक आदि राजनीतिक विचारकों की तरह क्रमबद्ध नहीं है, लेकिन फिर भी अनेक विद्वान उन्हें एक उच्च कोटि का राजनीतिक विचारक मानते हैं। उन्होंने महात्मा बुद्ध व सुकरात की तरह जीवन भर सत्य की खोज में समय व्यतीत किया तथा सत्य और अहिंसा के सिद्धांतों पर आधारित राजनीति के व्यवहारिक पहलू पर जोर दिया। उनके विचारों में क्रमबद्धता न होने के कारण अनेक विचारकों ने उन्हें एक राजनीतिक विचारक मानने से इनकार किया है, लेकिन आज भी उनके राजनीतिक विचारों को राजनीतिक विचारों के अस्तित्व को स्वीकार किया जाता है। उनके दर्शन को गांधीवाद आदि अनेक नामों से पुकारा जाता है। इससे उनके राजनीतिक विचारक होने में कोई संदेश, कोई संदेह शेष नहीं रह जाता। सत्य तो यह है कि उनके द्वारा राजनीतिक जीवन में प्रयोग किए गए सिद्धांत सिद्धांतों को ही उनकी राजनीतिक विचारधारा कह सक कहते हैं और वे स्वयं एक उच्च कोटि के राजनीतिक विचारक हैं। उनके राजनीतिक विचारों को निम्न शीर्षकों के अंतर्गत बांटा जा सकता है। राजनीति का आध्यात्मिकरण, अहिंसा का सिद्धांत, साध्य और साधनों का सिद्धांत, सत्याग्रह, सत्य का वो सॉरी राज्य का सिद्धांत, सर्वोदय। सबसे पहले बात चर्चा करेंगे राजनीति के आध्यात्मिकरण पर। गांधी जी की सबसे बड़ी महत्वपूर्ण व मौलिक देन राजनीति का आध्यात्मिकरण करना है। गांधी जी राजनीतिज्ञ से पहले एक धार्मिक व्यक्ति थे। उन्होंने राजनीति और धर्म के बीच एक अटूट रिश्ता कायम किया और राजनीति को धर्म पर आधारित करके निस्वार्थ लोक सेवा तथा नैतिकता के विकास का साधन बनाया। उनकी दृष्टि में धर्महीन राजनीति की कल्पना करना सबसे बड़ा पाप था। गांधी जी ने राजनीति के प्रचलित अर्थ को नकारते हुए इसे नया रूप दिया, इसलिए वे राजनीतिक विचारक न होकर जीवन के कलाकार व धर्म के उपासक थे। उन्होंने जीवन उनके जीवन का उद्देश्य किसी राजनीतिवाद का प्रतिपादन करना नहीं था, बल्कि आत्मदर्शन, ईश्वर का साक्षात्कार एवं मोक्ष था। इसलिए उन्होंने धर्म को मानव जीवन की धुरी बनाया और उसे राजनीति के साथ अटूट रिश्ते के रूप में जोड़ दिया।
उन्होंने छल कपटपूर्ण राजनीति की निंदा करते हुए इसे सर्प की संज्ञा दी। उनका मानना है कि धर्म के बिना इस राजनीति का कोई प्रयोजन नहीं है। ये प्राणी मात्र के लिए सुख का सच्चा साधन कदापि नहीं हो सकती। इसलिए उन्होंने राजनीति के विकृत रूप को मिटाने के लिए उसका आध्यात्मिकरण किया है। गांधी जी से पहले राजनीति, धर्म और नैतिकता के सभी नियमों को ताक पर रखने वाले धूर्त, चालाक, अवसरवादी, विवेक शून्य राजनीतिज्ञों का रंगमंच मानी जाती थी। आम आदमी की दृष्टि में दूसरों को मूर्ख बनाना, उन्हें धोखा देना ही राजनीति थी। गांधी जी ने राजनीति को सत्य और अहिंसा पर आधारित करके इसमें उच्च नैतिकता और धार्मिकता की भावना का समावेश किया। उन्होंने राजनीति के विकृत रूप के बारे में लिखा है, मैं जिन धार्मिक व्यक्तियों से मिला हूँ, उनमें से अधिकांश छिपे वेश में राजनीतिज्ञ हैं, किंतु राजनीतिज्ञ का चोला धारण करने वाला मैं अपने हृदय से एक धार्मिक व्यक्ति हूँ। उन्होंने राजनीति के विकृत रूप अर्थात धर्महीन राजनीति के बारे में आगे कहा है, यदि मैं राजनीति में भाग लेता हूँ तो इसका कारण यह नहीं है कि राजनीति हम सबको सर्प के समान घेरे हुए है, जिससे कोई चाहे कितना ही, कितनी ही चेष्टा करे बाहर नहीं निकल सकता। मैं उस सर्प से युद्ध करना चाहता हूँ। मैं राजनीति में धर्म का समावेश करना चाहता हूँ। इससे स्पष्ट है कि गांधी जी ने राजनीति में हिस्सा उस जन सेवा का साधन बनाने के लिए ही लिया। उन्होंने जीवन भर राजनीति में ऐसे प्रयोग किए जो जन कल्याण को बढ़ावा देने वाले थे। गांधी जी का मानना था कि धर्म समाज के प्रत्येक पक्ष से संबंधित है। इसी तरह राजनीति भी प्रत्येक क्रियाकलाप को प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से अवश्य प्रभावित करती है। यदि इन दोनों का मेल कर दिया जाए तो इनसे बढ़कर जन कल्याण का साधन अन्य दूसरा कोई नहीं हो सकता। इसलिए वे धर्म से अलग राजनीति का कोई महत्व नहीं मानते थे। उन्होंने लिखा है, मेरे लिए धर्म के बिना राजनीति का कोई अस्तित्व नहीं है। राजनीति धर्म के अंतर्गत है। धर्म से विमुख राजनीति मृत्यु का फंदा है, क्योंकि ये आत्मा को मार देती है। गांधी जी का कहना है कि जो लोग कहते हैं कि धर्म का राजनीति से कोई संबंध नहीं है, वे धर्म का अर्थ ही नहीं जानते। गांधी जी के अनुसार धर्म से राजनीति को अलग करना मानव की हत्या करने के समान है। जो धार्मिक रुचि रखते हों तथा जिनमें सत्य तथा ईश्वर की खोज करने की लगन हो, इसी कारण से गांधी जी ने राजनीति में प्रवेश किया और आजीवन सत्य और ईश्वर की खोज में लगे रहे। गांधी जी एक महान कर्मयोगी थे। उनका राजनीति का आध्यात्मिकरण करने के पीछे मूल कारण नैतिकता के दोहरे मापदंडों को समाप्त करना था। उनकी दृष्टि में राजनीति धर्म और नैतिकता की एक शाखा थी, इसलिए उन्होंने राजनीति में प्रवेश का अर्थ सत्य और न्याय की प्राप्ति की दिशा में अग्रसर होना माना। इसी कारण गांधी जी ने राजनीति व धर्म को स्वीकार किया। उनका मानना था कि आज तक भारत के पिछड़ने का कारण राजनीति से धर्म को पृथक रखना ही था। उनका मानना था कि प्रत्येक आर्थिक, सामाजिक व राजनीतिक कार्य किसी न किसी रूप से धर्म से जुड़ा हुआ है। गांधी जी ने लिखा है कि सारी मानव जाति से अभिन्नता ही मेरा धर्म है।
और मेरी राजनीतिक गतिविधि उस धर्म पर आचरण करने का ढंग मनुष्य की गतिविधियों के क्षेत्र को आज विभाजित नहीं किया जा सकता और न ही सामाजिक, आर्थिक एवं शुद्ध आर्थिक कार्यों को एक दूसरे से विभक्त कर, करने वाली स्पष्ट सीमा रेखाएँ खींची जा सकती है। इस प्रकार गांधी जी ने राजनीति व धर्म को एक सिक्के के दो पहलू मानकर राजनीति का आध्यात्मिकरण किया। उनकी दृष्टि में धर्म और राजनीति के बीच वही संबंध है जो शरीर और आत्मा के, शरीर और आत्मा में होता है। इस प्रकार कहा जा सकता है कि गांधी जी ने राजनीति का आध्यात्मिकरण आध्यात्मिकरण सिद्धांतिक तौर पर नहीं किया, बल्कि उसे व्यवहारिक स्तर पर भी लागू किया। उन्होंने अपने धार्मिक विश्वासों, आस्तिकता, अद्वैत की कल्पना, समस्त जगत में एक सत्ता का होना, अहिंसा, सत्य, असत्य, अपरिग्रह आदि को राजनीतिक क्षेत्र में लागू करके राजनीति का आध्यात्मिकरण किया है। प्रत्येक मनुष्य के जीवन का लक्ष्य धर्म और राजनीति से जुड़ा हुआ है। इसलिए उन्होंने सत्य और अहिंसा के सिद्धांतों का समावेश राजनीति में करके उसे नया रूप दिया है। अर्थात गांधी जी का यही सबसे महान कार्य है कि उन्होंने सत्य और अहिंसा के प्रयोगों से राजनीति का आध्यात्मिकरण किया है। अब है गांधी जी का अहिंसा का सिद्धांत। अहिंसा का विचार भारतीय दर्शन का प्रमुख तत्व रहा है। महाभारत, वेद, उपनिषद आदि में अहिंसा को ही सबसे बड़ा धर्म माना गया है। जैन धर्म तथा बौद्ध धर्म में अहिंसा का विशेष महत्व है। गांधी जी ने अहिंसा के सिद्धांत को प्राचीन भारतीय धर्म ग्रंथों, बाइबिल के प्रवचनों तथा टॉलस्टॉय की रचना Kingdom of God is within you से ग्रहण किया। परंतु गांधी जी ने इन सिद्धांत, इस सिद्धांत को एक व्यवहारिक रूप दिया। गांधी जी ने इस सिद्धांत का प्रयोग देश को शांतिमय तरीके से स्वराज तक पहुँचाने के लिए किया है। इसलिए गांधी जी की महानता इसी विचार के कारण है। गांधी जी का ये व्यवहारिक अनुभव रहा कि अहिंसा हिंसा से अधिक शक्तिशाली होती है। अहिंसा ही प्रेम और आदर की जननी है। यह समानता के सिद्धांत को भी जन्म देती है। ये बुराई को अच्छाई से जीतने का गुण रखती है। सत्य रूपी साध्य की खोज अहिंसा रूपी साधन से ही हो सकती है। इसलिए सत्याग्रह का मूल मंत्र है, सत्य सर्वोच्च कानून और अहिंसा का सर्वोच्च कर्तव्य होता है। सत्य की तरह अहिंसा की शक्ति भी असीम होती है। जिस प्रकार हिंसा पशु जगत का नियम है, अहिंसा मानव जाति का मूल आधार है। अहिंसा का अर्थ, गांधी जी के अनुसार अहिंसा से तात्पर्य किसी को न मारने से नहीं है। उन्होंने अहिंसा शब्द का व्यापक अर्थ में प्रयोग किया है। उन्होंने अहिंसा को परिभाषित करते हुए कहा है, सृष्टि के सब प्राणियों को मन, वाणी और कर्म से किसी भी प्रकार की कोई हानि न पहुंचाई जाए। गांधी जी ने अहिंसा को आध्यात्मिक तथा दैवीय शक्ति माना है। उनके अनुसार अहिंसा, उनके अनुसार अहिंसा को गांधी जी ने अहिंसा को आत्मिक व दैवीय शक्ति माना है। उनके अनुसार अहिंसा निषेधात्मक विचार न होकर एक सकारात्मक विचार है। जहाँ इसका तात्पर्य किसी दूसरे को नुकसान न पहुंचाना है, वहाँ दूसरों का भला करना भी इसका लक्षण है। धन्यवाद बच्चों, कल हम अहिंसा के बारे में आगे के वीडियो में देखेंगे, विचार करेंगे, चर्चा करेंगे। धन्यवाद।